हेलो एंड वेलकम. तो JANUARY 2021 का जो CURRENT AFFAIRS हम पढ़ रहे हैं उसमें हमने पहले लेक्चर में आपको 10 वन लाइनर सीरीज पढ़ाए, 10 न्यूज़ हमने आपको बेहतरीन न्यूज़ दी जो भी इंपॉर्टेंट मुझे लगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम यहां से स्टार्ट करने जा रहे हैं। अलेवंथ जो हमारी न्यूज़ है वो क्या है सुनिए। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं उसको चूज किया गया, इलेक्ट किया गया क्या, chairman of Shri Somnath trust. तो श्री सोमनाथ ट्रस्ट जो है उसका चेयरमैन बनाया गया किसको, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। अब ये सोमनाथ ट्रस्ट क्या करता है, ये सोमनाथ टेम्पल को मैनेज करता है। सोमनाथ टेम्पल कहां पे है, वो है सौराष्ट्र गुजरात में। अभी ये सोमनाथ टेम्पल में जो डीटी है ना, जिसके लिए ये डेडिकेट है ये टेम्पल, वो है लॉर्ड शिवा। इतना आपने देखा। अभी आपने कभी-कभी हिस्ट्री में ये भी पढ़ा होगा कि 1025 में महमूद गजनी जो है उन्होंने अटैक किया इस टेम्पल को। चलिए डियर, ये एक एडिशनल पॉइंट था यहाँ पे। अभी आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें और बतानी है तो सुनिए। जो ट्रस्टीज है ना, अच्छा आपके दिमाग में होगा किसने मर-, नरेंद्र मोदी को चूज किया कि वो नेक्स्ट चेयरमैन बने इस श्री सोमनाथ ट्रस्ट का। तो याद रख लीजिए इसी ट्रस्टीज ने, इसी ट्रस्ट के मेंबर्स ने, या आप बोल सकते हो ट्रस्टीज ने क्या किया, उन्होंने चूज किया पीएम मोदी को कि वो चेयरमैन बने। आपको मैं बताऊं इस ट्रस्ट का ये दूसरा प्राइम मिनिस्टर है जो कि चेयरमैन बनता है। मेरे दोस्तों सेकंड नंबर पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बना है इस ट्रस्ट का चेयरमैन। इससे पहले एक और प्राइम मिनिस्टर बने थे chairman of Shri Somnath trust, वो थे मेरे दोस्तों एम देसाई, ओके, मोरारजी देसाई। अभी मोरारजी देसाई जो है वो भी प्राइम मिनिस्टर थे और वो भी इस चेयरमैन, इसके चेयरमैन बने। अब अगर ये सवाल आए, आप बताएं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बने चेयरमैन श्री सोमनाथ ट्रस्ट के, कौन से नंबर पे ये प्राइम मिनिस्टर थे? इससे पहले कितने प्राइम मिनिस्टर और बने हैं? एक ही इससे पहले बना है, नरेंद्र मोदी सेकंड नंबर पे बना चेयरमैन ऑफ ट्रस्ट। अच्छा, ट्रस्ट किस लिए है? सोमनाथ टेम्पल को मैनेज करने के लिए। सोमनाथ टेम्पल पे कहां पे है? गुजरात में। किस डीटी को यह टेम्पल डेडिकेटेड है? लॉर्ड शिवा को। तो इतने पॉइंट्स आपने याद रखे। अच्छा, एक और बात याद रखो, इससे पहले कौन था इसका चेयरमैन? इससे पहले चेयरमैन था मेरे दोस्तों के पटेल। के पटेल इसके चेयरमैन थे। वो 2004 से लेके इस ट्रस्ट के चेयरमैन थे, 2020 तक इस ट्रस्ट, ट्रस्ट के चेयरमैन थे। 2020 में वो, उम, चले गए दुनिया से, मर गए, कार्डियक अरेस्ट हुआ उनका, हार्ट अटैक हो गया, ठीक है। तो 2004 से लेके 2020 तक इस ट्रस्ट के चेयरमैन कौन थे? अ, केशुभाई पटेल, के बाई, के पटेल। ओके, इतना याद रखा। ओके, तो बहुत सारे और पॉइंट्स जो हैं मैंने आपको एक वन लाइनर सीरीज में मैं आपको सारे वो एंगल्स बताता हूं जहां से सवाल आ सकता है।
कुछ एडिशनल पॉइंट्स भी जो मैं बार बार बता रहा हूं आपको, वो भी आप लिखा करो। जैसे मैंने आपको बोला कि पटेल नरेंद्र मोदी से पहले चेयरमैन थे इस ट्रस्ट के, वो याद रखो, ठीक है। एक और प्राइम मिनिस्टर थे, उसका नाम है एम देसाई, वो भी इस ट्रस्ट के बने हैं चेयरमैन, वो प्राइम मिनिस्टर भी और चेयरमैन, और दूसरे नंबर पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। ये पॉइंट्स आप अपनी जगह याद रखो, ठीक है। ये किस आ, से मरे थे, कैसे मरे थे, not important. चलिए डियर स्टूडेंट्स आगे चलते हैं। हमारा जो यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज़ है वो ये है JANUARY 2021 की कि स्टार्टअप कैंपेन जो हुआ था उसके जनवरी में, JANUARY 2021 में पांच साल कंप्लीट होते हैं। मेरे दोस्तों वो 16 JANUARY 2016 को वो स्टार्ट हुआ था, लॉन्च हुआ था, और उसको लॉन्च किसने किया था? फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली, जो उस टाइम फाइनेंस मिनिस्टर थे। 16 JANUARY 2016 में ये लॉन्च हुआ था। अभी और दो तीन बातें याद रखो इसके बारे में। स्टार्टअप कैंपेन जो है ना वो एक्चुअली अनाउंस किसने किया? लॉन्च तो ठीक है, लेकिन अनाउंस किसने किया? अनाउंस किसने किया? तो वो अनाउंस हुआ था 2015 को ही। अगर मैं एग्जैक्ट डेट बताऊं तो 15 अगस्त, ओके, 15 अगस्त 2015 को वो अनाउंस हुआ था। किसने अनाउंस किया था ये इंपॉर्टेंट है, प्राइम मिनिस्टर ने, नरेंद्र मोदी ने ही उसको अनाउंस किया था, इतना याद रखा। अब अनाउंस तो किया था, लेकिन 2016 में, 2016 में सिक्सटीन्थ जनवरी, सिक्सटीन्थ JANUARY 2016 में इसको लॉन्च किया गया, लॉन्च किया गया, ठीक है। अब इसको लॉन्च किसने किया? फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली ने। अभी ये लॉन्च हुआ ये स्टार्टअप कैंपेन जिसके, अ, 2016 से लेके 2021 तक, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं JANUARY 2021, पांच साल कंप्लीट हुए। अब स्टार्टअप कैंपेन का मतलब क्या है ये आपको पता ही होगा कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसको बूस्ट देना, जो स्टार्टअप्स हो रहे हैं, नए नए स्टार्टअप्स हो रहे हैं, स्टार्ट जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो रहा है उसको बूस्ट देना, जो नए नए बिजनेसमैन हैं उनको टैक्स रिलैक्सेशन देना, कम रजिस्ट्रेशन फी लगाना, रिलैक्सेशन टैक्स का रिलैक्सेशन थोड़ा सा कम रजिस्ट्रेशन फी लगाना, स्कीम्स देना स्टार्टअप्स के लिए, गवर्नमेंट स्कीम देगा, लाइसेंसिंग जो इतना ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस, स्ट्रिक्टनेस होती है वो लाइसेंसिंग वाला स्ट्रिक्टनेस कम करना, तो थोड़ा सा स्टार्टअप्स को फायदा देना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट करने के लिए मेन मकसद ये था। हमारी जो एक और न्यूज़ है वो ये है कि अमित शाह जो होम मिनिस्टर हैं उन्होंने लॉन्च किया, अमित शाह जो होम मिनिस्टर है उन्होंने लॉन्च किया क्या? Single window clearance system. Single window clearance system क्या है? ये एक सिंगल ऑनलाइन पोर्टल है, एक सिंगल ऑनलाइन पोर्टल है, एक पोर्टल है जहां पे आपको ये, अच्छा अच्छा एक सवाल तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें जो सवाल आएगा वो सुनो। सवाल ये आएगा, अमित शाह होम मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया single window clearance system recently JANUARY 2021 में, किसके लिए? कोल माइनर्स के लिए। अब उसको, उसमें क्या होगा सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम में? उसमें कोल के रिलेटेड, कोल के रिलेटेड, कोल के रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन होगी एक ही जगह, और वो भी ऑनलाइन।
कोल के रिलेटेड, कोल माइंस के रिलेटेड जगह एक ही जगह इंफॉर्मेशन होगी रिलेटेड टू कोल माइंस, और वो भी ऑनलाइन। तो सिंगल ऑनलाइन पोर्टल है, सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम। यहां पे क्लियरेंस सिस्टम का मतलब यहां पे ये है कि सिंगल ऑनलाइन पोर्टल में क्लियरेंसेस जो एनवायरमेंटल और फॉरेस्ट क्लियरेंसेस लाने पड़ते हैं वो आपको एक ही पोर्टल पे मिलेगा, वो भी ऑनलाइन, और उससे आपका टाइम वाइम बचेगा और यहां पे स्पीडी प्रोसेसिंग होगा, स्पीडी भाई काम जल्दी होगा, काम जल्दी होगा और एक जगह सारी इंफॉर्मेशन है, अलग अलग दफ्तर में जाने की जरूरत नहीं है, आपको एक ही जगह मिलेगा और वो भी ऑनलाइन मिलेगा, एक ही पोर्टल पे मिलेगा। हमारी जो अगली न्यूज है वो है मेरे दोस्तों आईसीसी अवार्ड्स जो है वो डिकेड में कौन था, आपको बताना है डिकेड वाइज। तो डिकेड वाइज बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ईयर वाइज उतना इंपॉर्टेंट नहीं बन जाता जितना डिकेड वाइज। दस सालों में, दस सालों में आप बताइए men's player, ODI player, women's player, ODI player, ठीक है, वुमेन्स में ओडीआई प्लेयर, वुमेन्स में, या वुमेन्स टी ट्वेंटी प्लेयर कौन है, test player of the decade कौन है, T twenty player of the decade कौन है। तो अगर सवाल आपको आए men's player of the decade तो ये, ODI player of the decade तो ये, ओडीआई फीमेल यहां पे मैं लिखता हूं, ओडीआई वुमेन्स यहां पे लिखता हूं, यहां पे लिख लेना, करेक्शन करना, ODI women's player of the decade तो बताऊंगा, रुको अभी बताऊंगा। सबसे पहले न्यूज पे वापस आते हैं। क्या आईसीसी अवार्ड्स, आईसीसी की फुल फॉर्म आप बताइए, पहले आईसीसी के बारे में जानते हैं। International, international cricket council, cricket council. अच्छा एक और दो बातें बताता हूं मैं आईसीसी के बारे में। सबसे पहले जब आईसीसी बना ना तो ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं बना। अगर मैं पहले बात करूं जब आईसीसी आया, जब ये फॉर्म हुआ, तो मैं डेट को बताऊं 1909 में ये बना। अब ये जब 1909 में आया तो पहले इसका नाम कुछ और था, आपको ये याद रखना है, इंपीरियल क्रिकेट, क्रिकेट और काउंसिल नहीं, कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस। अब 1909 के बाद 1965 में इसका नाम फिर से चेंज हुआ, क्या अब इंटरनेशनल, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल नहीं, जो कि आज नाम है international cricket council, conference last में, ठीक है। अभी फिर जो आज का नाम है जो आप देखते हो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये नाम फिर पता है कब आया? ये नाम फिर 1989 में आया, जो आज आप देखते हो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल लास्ट में। यहां पे कॉन्फ्रेंस लास्ट में, यहां पे कॉन्फ्रेंस लास्ट में, यहां पे काउंसिल लास्ट में आया, ठीक है। यहां पे इंपीरियल पहले, फिर यहां पे इंटरनेशनल, इंटरनेशनल। इन शॉर्ट आपको यह याद रखना है कि 1989 में असल में यह आईसीसी का नाम आया, जो आज का मॉडर्न या रिसेंट नाम आप बोल सकते हो, जो आजकल चल रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। क्या करता है आईसीसी, क्या करता है आईसीसी? ये ऑर्गेनाइज करता है वर्ल्ड के क्रिकेट इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स। जो दुनिया के क्रिकेट इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स होते हैं उनको ये ऑर्गेनाइज करता है। जैसे वर्ल्ड कप सबसे फेमस इसका, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी उसका फेमस है, ठीक है। अब इन्हीं को ये चलाता है, इन्हीं को ये ऑर्गेनाइज करता है। तो आईसीसी दो जो इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स है उनको चलाता है। अब एक बात याद रखनी है आपको, आईसीसी में जो अवार्ड्स दिए गए, अच्छा एक बात बताऊं, मोटो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी मोटो भी आ जाता है और मैंने दो चार बार देखा मोटो आया हुआ, तो याद आया, मेरे दिमाग में स्ट्राइक किया, क्योंकि आपके एग्जाम में भी मैं नहीं चाहता कि कोई, देखो न्यूज़ के साथ न्यूज़ ही डायरेक्ट नहीं आती, न्यूज़ के साइड वाले पॉइंट्स भी आते हैं, ये आप याद रखो, कभी ऐसे डायरेक्ट न्यूज़ भी नहीं आती, ठीक है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि इनडायरेक्ट न्यूज़ आ जाए। तो मेरे दिमाग में जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें याद हैं वो मैं आपको साथ-साथ बता रहा हूं, ताकि एग्जाम में जो भी सवाल आए आप उसको किसी ना किसी तरीके से कर सको। मेरे दोस्तों आईसीसी अवार्ड्स का मोटो भी मैंने किसी एग्जाम में देखा, तो मोटो क्या है इसका, M O T T O, motto, main aim या मोटो जो होता है हर एक का मोटो होता है कोई कुछ ना कुछ। यहाँ पे एशियन गेम्स का मोटो है जो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है। तो मोटो जो है मेरे दोस्तों वो है cricket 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 for all, या ऑल नहीं गुड गुड गुड, हाँ क्रिकेट फॉर गुड, ये बात आप याद रखना। तो जो मैंने एडिशनल पॉइंट्स बताए वो याद रखे, याद रखे कि नहीं याद रखे। एडिशनल पॉइंट्स का ही सिर्फ रिवीजन करूंगा, सामने तो ठीक है एडिशनल पॉइंट्स का रिवीजन करूंगा। बताइए मुझे, आ, जो नरेंद्र मोदी साहब हैं उनसे पहले पटेल था, पटेल था, याद रखे इतना, पटेल कार्डियक अरेस्ट से मरे, not important. अच्छा नरेंद्र मोदी आ, कौन से नंबर पे प्राइम मिनिस्टर है जो कि बने इसके चेयरमैन? सेकंड नंबर पे। पहले नंबर पे कौन सा प्राइम मिनिस्टर था जो कि इसका चेयरमैन बना, बताइए? M M M M Desai. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसके रिलेटेड, ठीक है। इसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैंने आपको बता दिए, शायद आप साथ साथ लिख भी अगर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है। अभी यहाँ पे फिर मैंने यहाँ पे भी आपको कुछ एडिशनल पॉइंट्स बताए, लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन जितना भी बोला वो आप लिख लो या याद रखो। आईसीसी के बारे में बहुत इंफॉर्मेशन दे दी, पहले इसका नाम था इंपीरियल, इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस, ठीक है। फिर इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस आया, फिर कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस खत्म हुआ, यहाँ पे इंपीरियल था, यहाँ पे इंटरनेशनल, फिर आया इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल जो आज का, ठीक है। और आईसीसी ऑर्गेनाइज करता है इंटरनेशनल क्रिकेट टूर्नामेंट्स, इतना याद रखा आपने। तो आईसीसी अवार्ड्स जो डिकेड के, और मोटो भी याद रखा, मोटो भी याद रखा, cricket cricket for good, CFG, okay. अब डिकेड के, डिकेड के बेसिस पे आप बताइए कि कौन सा माना जाता है men's player of the decade, दस सालों में कौन बेस्ट है आईसीसी के हिसाब से और आईसीसी अवार्ड्स उनको मिले। तो याद रख लीजिए, आपके सवाल आ सकते हैं, men's player of the decade कौन है? विराट कोहली इंडिया का। ODI player of the decade कौन है? विराट कोहली आईडीआई का, ओडीआई का, सॉरी इंडिया का, सॉरी। उसके बाद मेरे दोस्तों women's player of the decade ICC awards में किसको बोला गया? ऑस्ट्रेलिया के एलिसी पेरी। अब ODI women's player of the decade फिर से यही ऑस्ट्रेलिया की एलिस पेरी। इसी तरह women's T twenty player of the decade ICC awards के हिसाब से फिर से यही ऑस्ट्रेलिया की एलिस पेरी। तो ये इतना इंपॉर्टेंट बन जाता है, मैं आपको क्या बताऊं, मुझे लगता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये इसका नाम, ठीक है। इसी तरह इसी तरह इसी तरह इसी तरह test player of the decade किसको बोला गया? ऑस्ट्रेलिया के स्मिथ को। और T twenty player of the decade किसको बोला गया?
राशिद खान अफगानिस्तान के। अब spirit of cricket award of the decade, spirit of cricket award, spirit of cricket award decade का किसको दिया गया? एम एस धोनी इंडिया के। अब यहां तक तो ठीक है। अब मैंने आपको बोला मोटो के बारे में, तो पहले मोटो ही बोलूंगा मैं। एशियन गेम्स का भी मोटो बताइए मुझे मेरे दोस्तों, एशियन गेम्स गेम्स का भी मोटो मुझे आप बताइए। तो मेरे दोस्तों एशियन गेम्स का मोटो जो है वो है, यहां पे लिखता हूं मैं, एक second, sorry, oh sorry, Asian Games का मोटो है मेरे दोस्तों एवर ऑनवर्ड, ये याद रखना। एशियन गेम्स का मोटो है एवर ऑनवर्ड, इतना याद रखा। तो चलिए अब हम एशियन गेम्स की न्यूज सीखते हैं। तो दोस्तों हम एशियन गेम्स गेम्स की बात करने जा रहे हैं, तो याद रख लीजिए नाइनटीन्थ एशियन गेम्स 2002 में खेले जाएंगे। कहां पे? हैंगझाओ चाइना में, याद रखा। फिर उसके बाद ट्वेंटीथ एशियन गेम्स जो है हर चार साल बाद एशियन गेम्स खेले जाएंगे और खेले जाते हैं। तो 2022 से चार साल 2026, फिर चार साल बाद 2030 में खेले जाएंगे, फिर चार साल बाद 2034 में खेले जाएंगे, 2034 में खेले जाएंगे। तो अब जो आने वाले नाइनटीन्थ नंबर पे एशियन गेम्स है, फिर ट्वेंटीथ एशियन गेम्स चार साल बाद, फिर ट्वेंटी वन एशियन गेम चार साल बाद, और फिर ट्वेंटी टू एशियन गेम्स चार साल बाद। एशियन गेम्स जो नाइनटीन्थ एशियन गेम्स है 2002 में खेले जाएंगे कहां पे? हैंगझाओ चाइना में। फिर ट्वेंटीथ एशियन गेम्स 2026 में खेले जाएंगे और वो कहां पे खेले जाएंगे? आइची नगोया जापान में। और उसके बाद मेरे दोस्तों ट्वेंटी वन एशियन गेम्स खेले जाएंगे, किस साल में वो होंगे? 2030 में, चार साल बाद, 2026 से चार साल बाद। और कहां पे? दोहा कतर में। फिर उसके बाद 21 के बाद ट्वेंटी सेकंड एशियन गेम्स 2034 में खेले जाएंगे, चार साल बाद, और कहां पे? रियाद सऊदी अरबिया में। अब ये चार चीजें आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी है। अब एशियन गेम्स को एसिड भी बोलते हैं, ठीक है, और चार साल बाद ये खेले जाते हैं। 1951 में पहले एशियन गे, एशियन गेम्स खेले गए कहां पे? न्यू दिल्ली इंडिया में। 1951 में पहला एशियन गेम खेला गया कहां पे? न्यू दिल्ली इंडिया में। ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। एशियन गेम्स में एशिया के ही एथलीट कंपटीशन लड़ते हैं और गेम्स खेलते हैं, ठीक है। यहां तक आ, आ गया समझ। अब आगे हम चलते हैं। अब है मेरे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, उसका नाम है स्काईरॉस। जब ये स्काई रूस जो है, या स्काईरास बोलो, स्काई रूस बोलो, जो ये स्काई रूस है ये क्या है? ये वार गेम एक्सरसाइज है। अब वार गेम एक्सरसाइज का मतलब क्या है? एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ गेम खेलती है और मजाक का वार करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, आसान है, मजाक का खेल खेल में, जैसे आप गेम्स में वार करते हो ना, लड़ाई झगड़ा करते हो, वार करते हो, इसी तरह ये वार गेम एक्सरसाइज है कि वार में आप किस तरह से अपने दुश्मन को हरा सकते हो। वहां पे ये ट्रेनिंग लेना, एक्चुअली ये ट्रेनिंग है, ये कोई झगड़ा नहीं, ये ट्रेनिंग है असल में। तो इन शॉर्ट स्काईरोज जो है वो वार गेम एक्सरसाइज जो है खेली जा, जाएगी। अब याद आपको ये रखना है किस किस के दरमियान, इंडिया एंड फ्रांस के दरमियान।
अब इंडिया और फ्रांस के दरमियान जो ये war game exercise, war game training की जाएगी ताकि जो जवान है वो अच्छी तरह सीखे और लड़ना सीखे और किस तरह उनको ट्रेनिंग मिली, वार गेम एक्सरसाइज जो होगी इंडिया और फ्रेंच के दरमियान वो कहां पे होगी? वो मेरे दोस्तों जोधपुर सिटी पे होगी। अब जोधपुर सिटी पे लड़ाई झगड़ा करेंगे तो वहां पे तो मसला हो जाएगा। अब जोधपुर सिटी के हवा में एक्चुअली, क्योंकि ये जो वार गेम एक्सरसाइज है ये है राफेल फाइटर जेट्स की एक्सरसाइज। अब यहां पे आपको मैं बताऊं ये राफेल फाइटर जेट्स क्या है, ये जेट्स ही है। राफेल फाइटर जेट्स बहुत इंपॉर्टेंट जेट्स होते हैं मेरे दोस्तों। अगर हम बात करें इंडिया ने ये जेट्स कहां से लाए, फ्रांस से ही लाए, जिसके साथ ये, अ, एक्सरसाइज करनी है, ये, ये, ये प्रैक्टिस करनी है, उसी का वो असल में जेट है। तो इंडिया ने, याद रखना, याद रखना, याद रखना इस बात को, इंडिया ने राफेल फाइटर जेट्स जो है वो फ्रांस से खरीदे हुए हैं। अब इंडिया ने फ्रांस से राफेल फाइटर जेट्स 11 अब तक खरीदे, कितने? 11। अगर हम बात करें पहला बैच जब राफेल आया इंडिया में, भाई जेट्स एक तरह के होते हैं जो जंगी जहाज आप कह सकते हो, जंगी जहाज, हवाई जहाज जंगी वाला, ठीक है। अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, जो इंडिया ने मेरे दोस्तों फ्रांस से पहला बैच खरीदा वो कब खरीदा मेरे दोस्तों? तो फर्स्ट बैच में 5 राफेल इंडिया ने लाए फ्रेंच से और वो जुलाई 2020 में लाए। फिर सेकंड बैच में 3 राफेल, 3 और राफेल लाए इंडिया ने, कहां से? फ्रांस से, वो नवंबर 2020 में लाए। अब जनवरी की बात हो रही है CURRENT AFFAIRS की, तो थर्ड बैच JANUARY 2021 में, वन में थर्ड बैच में इंडिया ने फिर से 3 राफेल लाए फ्रांस से। तो टोटल इंडिया ने कितने राफेल, आ, लाए हुए हैं फ्रांस से? 11 फ्रांस से राफेल इंडिया आए हुए हैं। लेकिन 11 ऑफ 36 मैंने इसलिए बोला क्योंकि पहले ये प्लान था 2016 का। 2016 में प्लान किया गया था कि हम फ्रांस से 36 राफेल्स लाएंगे, हम फ्रांस से 36 राफेल फाइटर जेट्स लाएंगे। 2016 में ये बात उठी थी, लेकिन फिर बाद में, बाद में 2020 में, 2016 से लेके फिर 20 में 5 राफेल आए, 2020 नवंबर में ही 3 राफेल आए, 2021 जनवरी में और 3 राफेल आए। अब आपके लिए ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है जो आ सकते हैं। अभी जो राफेल इंडिया को दिए फ्रेंच ने, ठीक है, देखो इंपॉर्टेंट कैसे सवाल आ सकता है। सवाल ये आ सकता है, जो फ्रांस ने इंडिया को ये राफेल दिए, उसी फ्रांस के साथ इंडिया एक वार गेम मिलिट्री एक्सरसाइज कर रहा है, और उस वार गेम एक्सरसाइज का नाम बताइए, उसका नाम है स्काईरोस। याद रखना, ऐसा सवाल आ सकता है। तो स्काईरोस क्या है? स्काईरोस एक वार गेम एक्सरसाइज है। ये एक्सरसाइज इंडिया किसके साथ कर रहा है? उसी के साथ जिसके साथ उ-, उन्होंने ये फाइटर जेट्स खरीदे। तो ये, ये वार गेम एक्सरसाइज इंडिया किसके साथ कर रहा है? फ्रांस के साथ। इंडिया और फ्रांस मिलके जो ये वार गेम एक्सरसाइज कर रहे हैं, किस किस का किसके साथ खेल रहे हैं? कौन सा तमाशा कौन सा है? तमाशा है राफेल फाइटर जेट्स की ही एक्सरसाइज हो रही है। तो असल में जो स्काईरोस है वो वार गेम एक्सरसाइज है राफेल फाइटर जेट्स की ही।
तो ऐसे भी सवाल बन सकता है, क्या आप बताइए कौन सी सिटी में ये वार गेम एक्सरसाइजेस हो गए जनवरी में? तो जोधपुर सिटी में, याद आपको ये भी रखना है, ठीक है। अच्छा, ऐसे भी सवाल आ सकता है कि JANUARY 2021 की अगर बात करें, आप बताइए कितने राफेल इंडिया ने लाए फ्रांस से? तो 11 राफेल लाए। कितने लाने हैं? 36 लाने हैं। अब, अब, अब पार्लियामेंट में यह बताया गया था कि 2022 तक हम सारे के सारे जितने हमने प्लान किए थे 36 राफेल लाएंगे और वो सारे के सारे राफेल फाइटर जेट्स लाए जाएंगे फ्रांस में, फ्रांस से, ठीक है, ठीक है। सवाल बहुत सारे बनते हैं। ओके, अब उसके बाद है नेक्स्ट न्यूज़ है सेल। सेल की फुल फॉर्म है steel authority of India limited. अब जो ये सेल है इसका नया चेयरमैन बनाया गया, वो कौन है? सोमा मंडल। अब सोमा मंडल तो बनाया गया नया चेयरमैन, इसने सोमा मंडल ने किसको सक्सीड किया? इससे पहले कौन था? अनिल कुमार चौधरी था। आपको यह याद रखना है कि न्यू चेयरमैन बनाया गया सेल का सोमा मंडल। सेल की full form steel authority of India limited. SAIL का हेडक्वार्टर जो है वो है न्यू दिल्ली में। ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। अभी सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज, सबसे क्या मतलब बहुत बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। फ्लाई बिग है मेरे दोस्तों, ये एक नया जनवरी में आया, क्या नया रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया। मैंने रीजनल बोला, ठीक है, मैंने शेड्यूल्ड नहीं बोला। एक होता है शेड्यूल्ड एयरलाइन, दूसरा होता है रीजनल एयरलाइन, ठीक है। तो मेरे दोस्तों मैं ये बात कर रहा हूं कि यहां पे, यहां पे आप इसको फ्लाई बिग को कंपेयर नहीं करेंगे एयर इंडिया के साथ, स्पाइस जेट के साथ, इंडिगो के साथ, गो एयर के साथ, वस्त्रा के साथ, एयर एशिया के साथ, एयर इंडिया एक्सप्रेस के साथ, वो सारे शेड्यूल्ड एयरलाइन हैं। तो आप, आपको ये पहले दिमाग में रखना है। फ्लाई बिग जो है ना, सवाल अगर आएगा फ्लाई बिग जो नई एयरलाइन आई क्या वो शेड्यूल है रीजनल है, आपको पहले याद रखना है वो रीजनल है, रीजनल एयरलाइन है। जो अभी मैंने इतने सारे बोले वो बाकी शेड्यूल्ड एयरलाइंस है, याद रखना। तो जो ये फ्लाई बिग है ये नया रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया है, ठीक है। अब ये नया रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया, क्या और कोई रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया है? हाँ, स्टार एयर है, जूम एयर है, एयर दिकिन है, ठीक है ना। तो आप ये बोलोगे सर ने ये नाम तो दिए लेकिन स्पाइस जेट का नाम नहीं दिया, इंडिगो का नाम नहीं दिया, एयर इंडिया का नाम नहीं दिया, गो एयर, वस्त्रा, एयर एशिया, इतने सारे हैं उनका नाम नहीं दिया। उनका नाम इसलिए नहीं क्योंकि वो सारे वो सारे मेरे दोस्तों शेड्यूल्ड एयरलाइन हैं। तो ये जो ये आपको दिख रहे हैं यहाँ पे Star Air, Zoom Air, Air Deccan और भी एक दो है, ये रीजनल एयरलाइन है, ठीक है। अभी अभी न्यूज में क्या है, न्यूज में क्या है, फ्लाई बिग जो है वो नया रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया बना 2021 जनवरी में फ्लाई बिग भी आ गया। और ये किस कंपनी ने बनाया? उस कंपनी का नाम है बिग चार्टर प्राइवेट लिमिटेड। अब ये कंपनी कहां की है? ये गुड़गांव हरियाणा की है। अब गुड़गांव हरियाणा इस फ्लाई बिग का फिर हेडक्वार्टर भी है। तो फ्लाई बिग जो मेरे दोस्तों रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया बना, उस फ्लाई बिग का हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है, क्योंकि गुड़गांव हरियाणा की ही कंपनी ने उसमें उसको बनाया। गुड़गांव हरियाणा की कौन सी company? Big charter private limited ने ही इस नए रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया को बनाया।
अभी जैसे ये फ्लाई बिग है, ऐसे और भी कुछ नए ऐसे और नए नहीं, लेकिन ऐसे और भी कुछ रीजनल एयरलाइन ऑफ इंडिया है, स्टारडस्ट, जूम एयर और एयर डेक्कन, ठीक है, ओके। जो मैंने अभी इतने नाम बोले वो है शेड्यूल्ड एयरलाइन, वो अलग है रीजनल एयरलाइन से, याद रखना। अभी ये भी याद रखना कि पहली फ्लाइट जो टेस्टिंग वेस्टिंग के बाद पहली अच्छी तरह फ्लाइट हुई, हुई वो 3 जनवरी को हुई और वो इंदौर से लेके अहमदाबाद वो फ्लाई बिग की फ्लाइट हुई, ठीक है। फ्लाई बिग की पहली फ्लाइट बताइए टेस्टिंग वेस्टिंग के बाद, आफ्टर टेस्टिंग, 3 जनवरी इंदौर से अहमदाबाद। और इंदौर से अहमदाबाद तो ठीक है, इतना तो ठीक है। और हेडक्वार्टर कित कहाँ है फ्लाई बिग का? गुड़गांव हरियाणा में। किस कंपनी ने बनाया? Big charter private limited. वो कंपनी कहाँ की है? गुड़गांव हरियाणा की कंपनी है। फ्लाई बिग जो है वो कमर्शियल, वो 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 शेड्यूल शेड्यूल्ड एयरलाइन है या रीजनल एयरलाइन है? वो रीजनल एयरलाइन है, तो ठीक है। 2021 में जो एयरलाइन फ्लाई बिग बना वो रीजनल एयरलाइन है। <clears throat> अभी यहां पे देखते हैं और एक न्यूज़ है, वो है <clears throat> Omkareshwar dam के बारे में। मेरे दोस्तों एक डैम न्यूज़ में बहुत ज्यादा है, वो है ओमकारेश्वर डैम। ओमकारेश्वर डैम पे पता है क्या बनाया गया? ओमकारेश्वर डैम पे world largest floating 600 megawatt solar energy project बनाया गया, बनाया जा रहा है, गया क्या, बनाया जा रहा है। और 2022 या 2023 तक ये काम खत्म होगा, मतलब 2 साल तक ये काम खत्म हो सकता है। 2022, 2023 तक ये खत्म करना है। क्या क्या करना है, क्या करना है? <clears throat> India के ओमकारेश्वर डैम पे दुनिया का largest floating solar energy project बनाना है <clears throat> 2022-23 तक। और वो दुनिया का largest floating solar energy project जो है वो 600 मेगावाट का होगा। उसको किस पे बनाया बनाया जाएगा? ओमकारेश्वर डैम पे। और ये कौन कौन बनाएगा? एमपी का स्टेट गवर्नमेंट बनाएगा, क्योंकि ओमकारेश्वर डैम मध्य प्रदेश में ही है। और सुनिए, डैम बनाया जाता है रिवर पे, ये तो पता है, लेकिन ओमकारेश्वर डैम किस रिवर पे है आपको याद रखना है, नर्मदा रिवर पर। नर्मदा रिवर कहां पे है? <clears throat> ये खांडवा डिस्ट्रिक्ट में है। खांडवा डिस्ट्रिक्ट किस स्टेट में है? मध्य प्रदेश में है। तो ओमकारेश्वर डैम नर्मदा रिवर पे, नर्मदा रिवर कहाँ पे? खांडवा डिस्ट्रिक्ट, नर्मदा रिवर, रिवर में कहाँ पे? खांडवा डिस्ट्रिक्ट में। और खांडवा डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे ये डैम बनाया जाएगा? एमपी में। आपको पता ही है, स्टेट एमपी है। अब एक और बात याद रखो, स्टेट गवर्नमेंट तो ओमकारेश्वर डैम बनाएगा जिसमें इतना ज़बरदस्त प्रोजेक्ट बनाएगा, लेकिन वर्ल्ड बैंक को साथ लेके, वर्ल्ड बैंक फंडिंग करेगा और वर्ल्ड बैंक, बैंक का सपोर्ट मिलेगा इसको। अभी एम क्या, मकसद क्या है भाई? डैम पे आप बना रहे हो floating, floating solar energy. Sir थोड़ा सा शक्ल भी तो दिखाओ, थोड़ा सा ये हमें समझ नहीं आ रहा। चलो भाई ये डैम है, डैम है।
अब डैम है, डैम के ऊपर पानी होता है, अब पानी में बनाया जाएगा सोलर, ऐसे पैनल्स बिछाए जाएंगे और बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट बनाएगा, बनाया जाएगा, दुनिया का floating 600 megawatt solar energy project बनाएगा। अब आप बोलोगे सर फ्लोटिंग तो डैम में ये फ्लोट करेगा तो ये तो टूट जाएगा, उधर उधर खत्म हो जाएगा, लेकिन मेरे दोस्तों इसको बहुत सारे चेन से बांधा जाता है। अगर ये पानी है यहां से तो पानी पे तो फ्लोट करेगा, लेकिन इसको चेन से बांधा जाता है। सर आपके दिमाग, आपके दिमाग में सवाल होगा कि इसको क्यों बनाया गया, जमीन पे क्यों नहीं, पानी पे क्यों? पानी पे इसलिए क्योंकि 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 पानी पे इसलिए क्योंकि इवापोरेशन रेट को कम करने की बात हो रही थी बहुत टाइम से। आपने कभी कभी न्यूज़ में भी सुना होगा कि इवापोरेशन रेट थोड़ा सा कम होना चाहिए, तो क्लाइमेट चेंज के साथ साथ इसका इफेक्ट देखोगे। इन शॉर्ट एम क्या है, इवापोरेशन रेट थोड़ा सा कम हो जाए और दूसरा जमीन का इस्तेमाल ना हो जाए, नहीं तो गवर्नमेंट को जमीन खरीदनी पड़ती और जमीन पे लोग फिर उधर उधर करने पड़ते और प्रोजेक्ट से लोगों की प्रॉब्लम हो जाती शायद। तो इन शॉर्ट, इन शॉर्ट जमीन को तो लोगों तक ही इस्तेमाल करने दो, पानी का इस्तेमाल करते हैं तो पानी के ऊपर खुली जगह है, बना लो भाई सोलर पैनल, तो जमीन का वो एरिया बच गया। ठीक है, अब ये भी याद रखना कि ये पहला ऐसा नहीं है कि जो फ्लोटिंग सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट है, ये तो बनेगा दुनिया का लार्जेस्ट, लेकिन पहला 2014 में ही बनाया गया था कोलकाता के एरिया में। अब इतना तो ठीक है। अब उसके बाद और एक न्यूज़ है मेरे दोस्तों, वो है शिस्त्री गोस्वामी, बहुत इंपॉर्टेंट है। शिस्त्री गोस्वामी कोई न्यूज़ लिखती है 19 ईयर, कोई न्यूज़ लिखती है 20 ईयर, लेकिन आप टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ऐसा सवाल नहीं आता। 19 से 20 साल की ये लड़की है। अब ये कौन है शिस्त्री गोस्वामी? <clears throat> ये इन्होंने बीएससी एग्रीकल्चर किया था, ठीक है। अब न्यूज़ में क्यों है ये? न्यूज़ में इसलिए क्योंकि ये एक दिन की सीएम बनी उत्तराखंड की, उत्तराखंड की स्टेट की एक दिन की सीएम, एक दिन की सीएम। आपने वो नायक मूवी देखी होगी, तो नायक मूवी को जिसमें अनिल कपूर भी बनता है सीएम, शायद एक दिन के लिए कि दो दिन तीन दिन के लिए, ऐसा ही कुछ। तो जो नायक मूवी से ही आपको प्रैक्टिकल शेप में देखेंगे कि ये हुआ है, जो मूवी है उसका प्रैक्टिकल शेप आप यहां पे देखोगे, प्रैक्टिस हो। तो एस गोस्वामी जो है वो एक दिन की सीएम बनी उत्तराखंड की। अब ये क्यों बनी और कब बनी? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को ये बनी सीएम ऑफ उत्तराखंड। ऐसा क्यों किया गया? ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि ये उत्तराखंड ने बोला हमारा स्टाइल कुछ अलग है सेलिब्रेट करने का, जो ये ट्वेंटी फोर्थ जनवरी है। ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को क्या सेलिब्रेट करना था? National girl child day. तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने national child girl child day को सेलिब्रेट जो किया ना, अलग स्टाइल से किया। उन्होंने बोला कि उस दिन क्यों ना हम सीएम ही बनाते हैं एक लड़की को। तो one day CM of Uttarakhand आ सकता है एस गोस्वामी। कब बनाया गया? नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जब होता है, कब होता है? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को होता है। ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को यह सेलिब्रेट किया उत्तराखंड ने इसी तरह इसी स्टाइल में। अभी और एक बात याद रखो, शिस्त्री गोस्वामी ने बीएससी एग्रीकल्चर किया हुआ था, उसलिए इसलिए उस, उन्होंने अपनी स्पीच में भी एग्रीकल्चर के बारे में बहुत कुछ बता दिया। अब 2018 में मेरे दोस्तों 2018 में सृष्टि गोस्वामी की ही बात करते हैं, 2018 में भी वो सीएम बनी थी, लेकिन किसकी किसकी? बाल विधानसभा की। बाल विधानसभा का मतलब चिल्ड्रंस स्टेट असेंबली की। तो थोड़ा सा इसको पहले से ही पता था कि सीएम बनने के बाद कितना काम हो सकता है, क्या थोड़ा सा, तो बस ये तो बस ये सेलिब्रेट ही करना था। अब एक और बात, कहां से है ये सृष्टि गोस्वामी? ये उत्तराखंड के हरिद्वार एरिया से हैं। अब यहां तक तो ठीक है। अब अब अच्छा, इसको सीएम किसने दिया बनने? सीएम ने ही तो बनने दिया होगा सीएम। तो जो सृष्टि गोस्वामी के टाइम पे सीएम है वो कौन है? आज जो सीएम है वो कौन है? सीएम ऑफ उत्तराखंड त्रिवेंद्र सिंह रावत। ठीक है, अब इतना याद रखा आपने तो ये न्यूज़ कंप्लीट हो गई। चलिए dear students, bye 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 bye.